pregnancy प्लानिंग करते समय सबसे ज़्यादा जो वुमन को चिंता रहती है या फिर ये सब मैं बोल सकती हूँ कि सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला जो सवाल है वो है relation के तुरंत बाद सब कुछ बाहर आ जाता है, तो क्या इन गलती की वजह से मेरी pregnancy नहीं रुक रही है? क्या इस यही एक रीज़न मैं ठीक कर दूँ तो मेरी pregnancy रुक जाएगी? और दूसरा, कौन सी पोजीशन में किस टाइम से relation रखने से pregnancy के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं? कई बार आपके हस्बैंड के रिपोर्ट में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो ऐसे में आपके हस्बैंड के सेल को आप किस तरह से बूस्ट करें ताकि वो जल्दी से ऊपर फेलोपियन ट्यूब तक पहुंच जाए और उन दोनों का यानी कि आपके हस्बैंड के सेल का और आपके अंडे का मिलाप हो जाए। तो इसमें यानी कि स्पेसिफिक relation रखते समय कुछ गलती आप कर देते हैं जिसके चलते आपकी pregnancy नहीं रुक रही है। रिपोर्ट सारे ठीक है, आप दवाइयाँ भी ले रहे हैं, लेकिन यही एक गलती होती है relation के पहले, दौरान और बाद में। तीन गलतियाँ ऐसी है जो करने से आपकी pregnancy रुकने के चांसेस कम हो जाते हैं और यदि आप वो तीन गलतियाँ सुधार लेते हैं तो उसी महीने pregnancy रुकने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और इस वीडियो में बात करेंगे कुछ ऐसी tips के बारे में जो यदि आपकी बच्चेदानी का मुख नहीं खुल रहा है या फिर आपकी बच्चेदानी की पोजीशन ठीक नहीं है या फिर जैसे हमने बताया हस्बैंड के रिपोर्ट भी सही नहीं है तो भी pregnancy जल्दी से कैसे रुक जाए। तो वीडियो आखिर तक देखना नहीं भूलना है फ्रेंड्स। अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए क्योंकि आप लोगों के लिए बिल्कुल ही फ्री है और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है। तो चलिए शुरू करते हैं relation के दौरान कौन सी गलतियाँ आपको अवॉइड करनी है जिससे जल्दी से pregnancy रुक जाए। सबसे पहला क्वेश्चन यही पूछा जाता है कि जो बाहर आ जाती है चीज़ें उसके लिए क्या करें। relation के बाद मैं चाहे लेग अप पोल करती हूँ तो उसके बाद भी सारी चीज़ें बाहर आ जाती है और उसी के चलते मेरी pregnancy नहीं रुक रही है, तो उसके लिए क्या करना है। देखो, आपके हस्बैंड के सेल जब जाते हैं अंदर आपके केनाल के अंदर, उसके बाद वो वहाँ पर चार पाँच दिन तक जिंदा रह पाते हैं, क्योंकि यदि हेल्दी स्पर्म होंगे तो आपकी केविटी इस तरह से डिज़ाइन है, यानी कि आपका जो म्यूकस होता है, जो डिस्चार्ज होता है, वो इस तरह से डिज़ाइन होता है कि वो उसकी क्वालिटी को, हस्बैंड के सेल की क्वालिटी को वहाँ पर प्रिजर्व रखता है। और यदि हम बात करें कि यदि आपके हस्बैंड के सेल अच्छे हैं, जिसमें मोटिलिटी बोलते हैं, मोटिलिटी यानी से केनाल से लेकर फेलोपियन ट्यूब तक जाने के लिए कितना समय आपके हस्बैंड के सेल को लगता है, वो टाइमिंग है। तो यहाँ पर relation के बाद छः या सात मिनट में ही आपके हस्बैंड के सेल ऊपर अंडे तक पहुँच जाते हैं। तो यदि कितने भी रिपोर्ट खराब हो, आप दस पंद्रह मिनट तक leg up hold position try कर लेते हैं, तो उसके दौरान क्या होता है कि आपके जो बच्चेदानी का मुख है उसी के पास आपके हस्बैंड के सेल रहेंगे और जल्दी से ऊपर तक जा पाएंगे। पंद्रह मिनट के बाद आप वहाँ पर सोए रहेंगे, कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तब तक जितने सेल को ऊपर जाना था वो चले गए हैं। उसके बाद यदि सब कुछ बाहर भी आ जाता है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि जो अंदर सेल थे वो चले गए हैं, आपके बच्चेदानी के मुख पे वो चिपक गए हैं, केविटी के अंदर की दीवार पे वो चिपक गए हैं, तो तीन चार दिन तक वो वहाँ पर हेल्थी पोजीशन में रहेंगे। इसलिए आपको सब कुछ बाहर निकल जाने की वजह से pregnancy नहीं रुकती है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है।
यदि आपके फ्रेंड में या फैमिली में या किसी और को ये मिस नॉलेज हो तो आप उसको वीडियो शेयर कर सकते हैं, उसको ये बता सकते हैं। दूसरी चीज़ जो रहती है कि यदि बच्चेदानी का मुख नहीं खुलता है तो भी वहाँ पर pregnancy नहीं रुकेगी। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? बहुत सारे ऐसे हैं कपल जहाँ पर उसको आईयूआई बोल देते हैं। उसका रीज़न सिर्फ यही होता है कि आपके हस्बैंड के सेल को हम अंदर तक पहुंचा देंगे ताकि वो दोनों मिल जाए। आईयूआई का एक ही रीज़न होता है, बाकी उसमें कुछ बहुत बड़ी चीज़ करते नहीं है वो लोग। तो ऐसे में यदि आप घर पे ही आईयूआई जैसी ट्रीटमेंट करना चाहें तो क्या करें आप? देखो, जब आपके बच्चेदानी का मुख नहीं खुल रहा है इसका मतलब आपको बार बार इन्फेक्शन होए जा रहा है। इन्फेक्शन के चलते जो बच्चेदानी के मुख के मसल होते हैं वो इतने टाइट हो जाते हैं कि वो अच्छे से खुलते और बंद नहीं होते हैं। दो तरह दो टाइम पे बच्चेदानी का मुख खुलता है, एक होता है पीरियड के टाइम पे फ्लो बाहर निकलने के लिए, एक रहता है ओव्यूलेशन टाइम पे ताकि हस्बैंड के सेल ऊपर चले जाए। हम रिलेशन ज़्यादा दिन तक बोलते हैं, आठ से बीस, एक दिन छोड़ के एक दिन, इस तरह से बोलते हैं। या फिर आपको ऐसा भी होगा कि इतने दिन मैंने रिलेशन नहीं रखे तो मेरी pregnancy के चांसेस नहीं है। एक्चुअली में जब एक ही दिन ऐसा होता है जब बच्चेदानी का मुख खुलता है और हस्बैंड का सेल ऊपर तक जा पाता है, और वो है आपका ओव्यूलेशन डे। आगे पीछे के दिनों में हम रिलेशन इसलिए रखने को बोलते हैं कि कभी-कभी ओव्यूलेशन डे मिस हो जाए तो भी आगे रिलेशन रखे होंगे तो वहाँ पर pregnancy के चांसेस ज़्यादा होंगे, वरना एक ही दिन चांसेस होते पूरे महीने में जहाँ पर बच्चेदानी का मुख खुलता है और हस्बैंड के सेल ऊपर जाते हैं। तो यदि आपके पास ऐसी तरह की दिक्कत है कि उसी दिन पे स्ट्रेस की वजह से आप रिलेशन नहीं रख पाते या बाहर जाते तो आगे के दिन में रिलेशन प्लान कर देने से भी pregnancy रुक जाएगी। तो यहाँ पर हम मेन बात ये कर रहे थे कि यदि बच्चेदानी का मुख नहीं खुल रहा है तो क्या करें। तो ऐसे में एक ये रास्ता है कि आप यदि आपकी साइकिल नॉर्मल है, यानी कि आपकी साइकिल 25 से 28 दिन के बीच में है, तो कभी-कभी 8 या 10वें दिन पे भी ओव्यूलेशन होने के चांसेस होते हैं। ऐसे में आप पीरियड के आखिरी दिनों में रिलेशन रखेंगे तो वहाँ पर बच्चेदानी का मुख खुला होगा, हस्बैंड का सेल ऊपर चला जाएगा और वो 4-5 दिन तक अंदर जिंदा रह पाएगा। तो यदि नौवें दसवें दिन पे ओव्यूलेशन होगा तो आपकी यहाँ पर यदि सर्वाइकल स्टेनोसिस की दिक्कत होगी तो भी pregnancy रुक जाएगी। तो काफ़ी बड़े लोग ये बोलते हैं कि आप पीरियड के टाइम पे रिलेशन रख दो, हमेशा करते थे pregnancy रुक जाती थी। ये यहाँ पर यदि अर्ली साइकिल है तो आपके अंदर एप्लीकेबल है और आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन्फेक्शन की ट्रीटमेंट करने से स्पेसिफिक होम्योपैथिक मेडिसिन है जो बच्चेदानी का मुख अच्छे से खोल देता है और इजीली pregnancy रुक जाती है। तो उसके लिए आप हमारी Telephonic appointment बुक करवाना चाहें तो उसकी डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहती है, आप हमारी Telephonic appointment बुक करवा सकते हैं। दूसरी दिक्कत जो रहती है, कभी-कभी आपकी बच्चेदानी का मुख होता है वो अच्छे से वहाँ पर उसकी पोजीशन सेट नहीं होती है, यानी कि आपके अंदर इन्फेक्शन की वजह से या टीबी हुई थी या पास्ट में ऑपरेशन करवा, इसकी वजह से अंदर एडेशन डेवलप हो चुके हैं या सिस्ट है, तो वो एडेशन यानी कि ऑर्गन एक दूसरे से चिपक जाते हैं, जिसके चलते बच्चेदानी का जो पोजीशन होती है वो चेंज हो जाती है। यदि आप अपनी सोनोग्राफी देखेंगे इसमें पता चलेगा एंटीवर्टेड और रिट्रोवर्टेड दो तरह की पोजीशन लिखी होती है। रिट्रोवर्टेड यानी कि गलत पोजीशन जिसमें हस्बैंड के सेल ऊपर तक ही नहीं जा पाएंगे।
तो ऐसे में यदि यूट्रस की पोजीशन ठीक करनी है तो एक ही काम आपको करना है, जब आप रिलेशन रखें उस समय पे अपनी कमर के नीचे तकिया रख दीजिए, जिससे वहाँ पर यूट्रस इस तरह से सेट हो जाएगा कि वो आपकी कैनाल के सामने आ जाएगा और हस्बैंड के सेल तुरंत ही ऊपर तक जा पाएंगे। तो यहाँ पर मेन तीन चीज़ें आपको याद रखनी है। रिलेशन रखते समय कमर के नीचे तकिया रखना है, रिलेशन खत्म हो जाने के बाद तुरंत पाँव नीचे नहीं करने हैं, आप लेग अप पोजीशन ट्राई कीजिए। यहाँ पर भी काफ़ी लोग ये बोलते हैं कि पास में दीवार नहीं है या फिर उस वहाँ तक जाते जाते बीच में सब कुछ बाहर आ जाता है तो मैं क्या करूँ। यदि पास में दीवार नहीं है तो आप स्टूल या चेयर की हेल्प ले सकते हैं, जिससे पाँव ऊपर की तरफ पोजीशन में रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो रिलेशन रखते समय तक क्या, बाद में लेग फुल पोजीशन 10-15 मिनट के लिए। और वहाँ पर तीसरी चीज़ जो मेन आपको ध्यान में रखनी है वो है रिलेशन कब आपको बंद कर देनी है। तो यहाँ पर पीरियड के 5-7 दिन आगे से रिलेशन बंद कर देने हैं, क्योंकि आपके हस्बैंड के सेल में इस तरह से कुछ द्रव्य रहते हैं जो लास्ट के दिनों में वहाँ पर इम्प्लांटेशन भी हो गया है तो भी बच्चेदानी का मुख खोल देगा और वो सारी चीज़ें बाहर आ जाएगी। तो इसके चलते आपको वहाँ पर चिपका हुआ बच्चा, ठहरी हुई प्रेगनेंसी भी निकल जाएगी। और दूसरा, आखिरी दिनों में आप हेयर वॉश भी बंद कर दीजिए। हेयर वॉश क्यों बंद करना है, उसके क्या क्या रीज़न है और कब से बंद, उसके लिए तो डिटेल 2-3 वीडियो आप वो अच्छे से देख सकते हैं। तो लास्ट के 4-5 दिन में रिलेशन और हेयर वॉश भी बंद कर दीजिए। ये तीन चीज़ें आप सुधार लेंगे तो आपकी कितनी भी वहाँ पर दिक्कत आ रही हो, प्रेगनेंसी रुकने में सपोर्ट मिल जाएगा, जल्दी से प्रेगनेंसी रुक जाएगी। और भी कोई दिक्कत हो, जैसे सिस्ट हो या एम एस ज़्यादा हो या कम हो, आपका अंडा नहीं बन रहा है या फिर आपकी फैलोपियन ट्यूब बंद है या फिर आपकी दीवार अच्छे से नहीं बन रही, यानी कि एंडोमेट्रियम थिकनेस नहीं बन रही है, सारी चीज़ों के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन वंडर वर्क्स करती है, बहुत ही जल्दी से प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है। तो यदि आप होम्योपैथिक मेडिसिन का सहारा लेना चाहते हैं तो जैसे हमने बताया, आप हमारी टेलीफोनिक appointment बुक करवा सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर पर इतना ही कहना है, टेलीफोनिक appointment बुक करवानी है, आगे आपको हमारी टीम गाइड कर देगी। वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बिल्कुल ही फ्री है। इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर क्यू एन ए सेशंस होते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, फिर जल्दी से मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे स्टे बाय।